हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए लेकर के आ गए हम दोस्तों एक नई वीडियो। देखिए दोस्तों, हाँ आज हम इसमें बात करेंगे B H I C B H I C one three three Bharat का इतिहास। इसका आपको Solved Assignment कैसे लिखना है, आपको Solved Assignment कैसे लिखना है, ये आपको Assignment कैसे तैयार करना है ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। और जिस प्रकार से मैं Assignment बनाऊंगा, अ, बताऊंगा, इसी प्रकार से अगर आप Assignment बनाएंगे तो आपको 90 प्लस नंबर मिल सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आपको, अ, Assignment में 90 नंबर लेने हैं तो इसी प्रकार से जैसे मैं बताता हूँ उसी प्रकार से कहीं न कहीं आपको Assignment बनाना है। जैसे मैं बता रहा हूँ उसी प्रकार से कहीं न कहीं आप Assignment बनाने का प्रयास कीजिएगा। जैसे मैं बताता हूँ वैसे बनाओगे तो आपको 90 नंबर आपको Assignment में ज़रूर मिलेगा। पहला एक काम कीजिएगा, आप मार्केट में जाएंगे ना, अगर आप मार्केट में जाओगे ना तो ए फोर साइज का पेज आता है, ठीक है, प्रैक्टिकल सीट आती हैं, तो आप दोनों तरफ लाइनिंग वाली भी ले सकते हो, एक तरफ लाइनिंग वाली भी ले सकते हो। बट मैं बोलूँगा कि व-, एक तरफ लाइनिंग वाली पेज, पेज ले लेना, वन साइड है जिस पे लाइनिंग होती, एक साइड पूरा प्लेन रहता है, तो उस वाले पेज को आप ले लीजिएगा, क्योंकि दूसरे साइड हम कहीं-कहीं पर फ़ोटो का जिक्र करेंगे, कहीं-कहीं पर हम फ़ोटो लगाने का भी देखेंगे, ताकि हम इमेजेस का प्रयोग करें, फ़ोटो का प्रयोग करें, ताकि Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स या ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकें। अगर आपने मान लीजिए दोस्तों जुलाई 2021 में या जनवरी 2022 में nd Year के लिए बीएजी में से-, nd Year के लिए री रजिस्ट्रेशन किया है तो आप इस Assignment को लिख सकते हैं। तो BHIC 133 भारत का इतिहास 1206 से लेकर के 1707, इस Assignment को आप अगर आपको जून में एग्जाम देना है, मान लीजिए अगर आपको जून में एग्जाम देना है तो इस Assignment को आप बना करके अप्रैल मई तक जमा करवा सकते हैं। अगर आप जनवरी दो हज़ार, अ, जनवरी 2022 में आपने री रजिस्ट्रेशन किया है तो आप इस Assignment को आप नवंबर दिसंबर के महीने तक, यानी नवंबर अक्टूबर नवंबर तक 2022 तक इसको Assignment को बना करके आप सबमिट कर सकते हैं आप अपने कॉलेज में, स्टडी सेंटर में, ठीक है। तो आप इसको कर दीजिएगा। तो इस Assignment पर हम देखेंगे कि Assignment को कैसे बनाएं, एक अच्छा Assignment कैसे बनाएं ताकि Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकें। इसीलिए मैं सारी वीडियो लेकर के आता हूं। दोस्तों जितने भी इस चैनल पर वीडियो पड़ी हैं, हमारा उद्देश्य ही यही है, हमारा उद्देश्य यही रहता है कि हम आपको Assignment में हेल्प करें, आपको हम क्लासेस में हेल्प करें। तो हर जगह से जि-, जहाँ पर भी हमारा प्रयास हो रहा, हर जगह से हम क्या कर रहे हैं, आपको हेल्प करने का प्रयास करने की मदद कर रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप Assignment को देखिए, जैसे मैं बताता हूँ वैसे बनाने का प्रयास कीजिए, ताकि आपको भी ता क्या हो, ताकि आपको भी अधिक से अधिक मार्क्स या आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सकें। अगर आपको अधिक से अधिक मार्क्स लेना है और अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेना, तो उसी प्रकार से कहीं ना कहीं Assignment बनाने का प्रयास कीजिए। जैसे मैं आपको बताता हूँ, अगर आप इस प्रकार से Assignment लिखेंगे तो नंबर आपको ज़रूर आएंगे।
ठीक है। तो एक काम कीजिएगा, दूसरा हम इसमें कहीं-कहीं फ़ोटो और इमेजेज का यूज करेंगे। देखो जहाँ पर हम मैं फ़ोटो का और इमेजेज का अगर जहाँ पर बात करूँगा, अगर आप ड्राइंग बना सकते हैं, ठीक है, अगर आप ड्राइंग बना सकते हैं, अगर आपकी ड्राइंग बहुत अच्छी है तो आप ज़रूर अपने हाथों से ड्राइंग बनाइए। अगर आपकी ड्राइंग अच्छी नहीं, आप ड्राइंग नहीं बना सकते हैं, तो आप जो फ़ोटो है उनका आप प्रिंट आउट निकलवा करके आप अपने उस पर लगा सकते हैं। तो आप जिसको ड्राइंग बनानी आती है वो बना लीजिएगा, और जिसको ड्राइंग नहीं आती है उन फ़ोटो को और इमेजेज को आप क्या कर सकते हैं, अपने एक साइड लिखोगे, एक साइड तो प्लेन रहेगा, वहाँ पर आप फ़ोटो और इमेजेज का क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। अगर आप फ़ोटो और इमेजेज का यूज करोगे तो इतना हम ज़रूर कह सकते हैं कि आपको एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आपको अगर आप फ़ोटो और इमेजेस का अगर आप यूज करोगे तो क्या होगा, आपको Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेना है तो आपको उसी प्रकार से कहीं न कहीं क्या करना पड़ेगा, Assignment को बनाना होगा। Assignment को इस तरह से बनाइए ताकि आपको कहीं न कहीं अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सकें या आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। इसमें जितने 10 के 10 क्वेश्चन हैं, हम 10 के दसों क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे, ठीक है। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं हम सभी क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे, और कहीं न कहीं यहाँ पर जितने आंसर हैं वो Solved Assignment जो आप मार्केट से खरीदते हैं उससे नहीं है, बल्कि ये मैंने सारे जितने क्वेश्चन हैं वो बुक में से निकाल रखे हैं, बुक में से निकाल रखे हैं, और मैंने कहीं न कहीं गूगल से भी सर्च कर रखा। कुछ क्वेश्चन मैंने ज़्यादातर क्वेश्चन जो है बुक से निकाल रखे हैं, जो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको मैंने क्या किया दोस्तों, जिनको मैंने गूगल सर्च से निकाल रखा। तो जिस प्रकार जितने भी मैंने क्वेश्चन आपको बता रखे हैं या आपको Assignment में किस प्रकार से क्वेश्चनों को लिखना है ताकि आपको नंबर ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके, क्योंकि आपको रिटर्न में भी अच्छा करना है, आपका जो एग्जाम होता है उसमें भी आपको अच्छी परफॉर्मेंस करनी है और आपको Assignment भी अच्छे से बनाना है। कोई भी स्टूडेंट Assignment को लाइटली लेकर मत बनाने का प्रयास कीजिएगा, Assignment ऐसे बनाइएगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। और एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि जिन स्टूडेंट के 90 नंबर आते हैं, 95 नंबर आते हैं, यहाँ तक कि 99, 100 नंबर तक आते हैं Assignment में, आपको बता दूँ। और जो लोग आपसे ये कहते हैं कि Assignment कैसे भी बनाओ नंबर नहीं आते हैं, उन लोगों पर ध्यान देने वाली बातें नहीं, उन पर ध्यान मत दीजिए। उनके कभी लाइफ में Assignment उन्होंने बनाया है, या तो उन्होंने Assignment बनाया नहीं है, या तो उन्होंने Assignment में बहुत सारी गलतियां की हैं। Solved Assignment लेकर के उसको लिख करके दे देने से अच्छे नंबर नहीं आते, इस बात को आप समझ लीजिएगा। अगर आप Solved Assignment खरीदते हैं और आप उसको लिखते हैं, हूबहू उतार करके दे देते हैं, तो आपको अधिक से अधिक मार्क्स नहीं मिलेंगे, आपको कहीं न कहीं एक एवरेज मार्क्स ही मिलेगा। अगर आपको 95 नंबर या 90 नंबर, न-, प-, 90 या 95 नंबर लेके 90, 95 प्लस नंबर लाने हैं, तो आपको Assignment जो बना होगा, बनाना होगा वो बेहतर Assignment बनाना होगा और अच्छे से Assignment को बनाना होगा। आप Assignment को अच्छे से बनाइए ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें। क्या हो, ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स, मार्क्स मिल सकें और आप Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर को आपको क्या करना है, गेन कर सकें। तो कहीं ना कहीं आपको जो मार्केट में Assignment मिलता है उसको नहीं, बल्कि जैसे मैं बता रहा हूँ, ये कहीं कहीं मैंने सारा बुक में से निकाल रखा है, तो जो मैंने बुक में से निकाल रखा है उस प्रकार से कहीं कहीं लिखने का प्रयास कीजिएगा। इसमें मैं आपको भूमिका कैसे लिखनी है और निष्कर्ष, Assignment में एक चीज़ आप लिखिए, जब आप क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे, जैसे आपने क्वेश्चन लिख दिया, क्वेश्चन को जब आप लिखते हैं उसके बाद क्या लिखेंगे आप, भूमिका लिखे और लास्ट में निष्कर्ष जरूर लिखिए। भूमिका, निष्कर्ष, और आपको कहीं कहीं इसमें इमेजेस का और कहीं कहीं आपको फोटो का यूज करना है। आप फोटो का यूज कीजिए, आप चिपका भी सकते हैं, आप ड्राइंग भी कर सकते हैं, तो ये आप अपने हाथों से बना सकते हैं। तो अगर आपको आता है तो आप उसी प्रकार से बना सकते हैं। और आपको जो Assignment लिखना है आपको ब्लैक और ब्लू पेन का ही यूज करना है, ब्लैक और ब्लू पेन का यूज करना है। कोई भी स्टूडेंट रेड पेन का यूज मत कीजिएगा, आप हाईलाइटर का यूज कर सकते हैं। जो आपकी हेडिंग्स हैं, जो आपके क्वेश्चन हैं, आपकी हेडिंग के लिए, क्वेश्चन के लिए नहीं बोलूँगा, बल्कि आप हेडिंग को हाईलाइट करने के लिए हाईलाइटर का यूज कर सकते हैं। और कोई भी Assignment में आ, कट मत करना, कोई कट मत लगाना। अगर कुछ गलत हो जाता है तो आप पेज को बदल देना, दूसरे पेज पर लिख लेना, या फ्लूइड का यूज कर सकते हैं, आप फ्लूइड का यूज कर सकते हैं। आप ब्लैक और ब्लू पेन से ही कहीं कहीं आपको लिखना है, अन्य किसी प्रकार के पेन का यूज मत करना। ब्लैक और ब्लू पेन का ही यूज करना है, रेड पेन का यूज तो आ, मत करना। कहीं कहीं जो रेड पेन का यूज होता है वो टीचर के लिए किया जाता है, तो टीचर को कहीं कहीं रेड पेन का यूज करना होता है, आपको रेड पेन का यूज नहीं करना है, आपको रेड पेन का प्रयोग नहीं करना है। इसीलिए आप क्या करोगे कि Assignment में लिखने में रेड और ब्लू पेन का यूज करना है, आप हाईलाइटर का यूज कर सकते हो और आप फ्लूइड का यूज कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा गलत है गया तो आप क्या करोगे, पेज को आप रिप्लेस कर देना, दूसरा पेज या नए पेज में उन चीज़ों को लिख लेना जो चीज़ें गलत हो गई उनको सही करके, ठीक है। तो कहीं कहीं इस प्रकार से Assignment आपको लिखना है। हम 10 के 10 क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे कि जब जो 10 के 10 क्वेश्चन है आपको इनको किस प्रकार से लिखना है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स या आपको ज़्यादा से ज़्यादा अंक मिल सके। पहला क्वेश्चन देखिएगा, इसमें जो हमारा पहला क्वेश्चन है, राजपूत राज्यों के प्रति मुगल नीति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। राजपूत राज्यों के प्रति एक क्वेश्चन रहा, ठीक है दोस्तों, ये देखिए पहला जो क्वेश्चन है देख रहे होंगे, राजपूत राज्यों के प्रति मुगल नीति का परीक्षण कीजिए। तो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन हमारा पहला क्वेश्चन। देखो सबसे पहले जब आप, आप Assignment पेज पर ले लिए, आपने पेज लिया, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, पेज पर सबसे ऊपर लिखे बोट, सबसे ऊपर लिखे BHIC 133, BHIC 133 भारत का इतिहास 1206 से लेकर के 1707 तक। फिर नीचे लिखिए एक लाइन, लाइन छोड़ करके लिखो, उसमें लिखो जुलाई 2021, जुलाई 2021 एंड जनवरी 2022, 22 के लिए, 22 के विद्यार्थियों के लिए आप ऐसे लिख लिए। फिर आप अगर, फिर आप क्या लिखेंगे, आप इतना लिख लिया, अगर आपने इतना लिख लिया तो उसके बाद क्या लिखेंगे, आप लिखिए सत्रीय कार्य वन, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पर सत्रीय कार्य वन, सत्रीय कार्य वन लिखिए, ठीक है। तो उसके बाद लिखो क्वेश्चन नंबर वन, उसके बाद क्या लिखना, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। तो उसमें क्वेश्चन नंबर वन क्या हमारा, राजपूत राज्यों के प्रति मुगल नीति का, राजपूत राज्यों के प्रति मुगल नीति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ये जो पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लिखेंगे। आप डाइनिंग आकर के आप उस क्वेश्चन को लिखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। आपको उस क्वेश्चन को लिखना। अब इसके आंसर पर हम चर्चा करते हैं, इसका आंसर। तो यहाँ से क्या होगा, पहला जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ से कहीं कहीं क्या होगा, स्टार्ट होगा, ठीक है। ये सिक्स पॉइंट सेवन मत लिखिएगा, ठीक है। आपने क्वेश्चन लिखा, फिर आपको यहाँ से आंसर उत्तर आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लिखेंगे उत्तर, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, राजपूत राज्यों के प्रति मुगल नीति, ठीक है। तो आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या लिखेंगे दोस्तों, किसी भी क्वेश्चन में लिखने से पहले आप क्या लिखेंगे, भूमिका। सबसे पहले क्या लिखेंगे, आपको बुक में आप देखोगे तो आपको कहीं कहीं ये चीज़ें मिल जाएंगी। जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में से या आप लास्ट में जो चीज़ें लिखी रहती हैं निष्कर्ष, उसमें सॉरी उसमें जो लिखा रहता है संक्षिप्त में, वहाँ से आप क्या लिख सकते हो, भूमिका। हर क्वेश्चन में क्या करना आपको भूमिका जरूर लिखनी है। क्वेश्चन की स्टार्टिंग में क्या करेंगे आप, भूमिका जरूर लिखेंगे। और जब क्वेश्चन समाप्त हो जाएगा, सारी हेडिंग लिख देंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे हम, निष्कर्ष लिखते हैं। उसके बाद हम क्या लिखते हैं दोस्तों, निष्कर्ष लिखते हैं, ठीक है। शुरू में हम क्या लिखेंगे, भूमिका, ठीक है। शुरू में क्या लिखेंगे, भूमिका, ठीक है। क्या लिखेंगे, भूमिका, ठीक है। फर्स्ट में हम क्या लिखेंगे, भूमिका लिखेंगे। उसके इन यहाँ से आप स्टार्ट कीजिए, ठीक है। आप यहाँ से क्वेश्चन को स्टार्ट कर लीजिए, फिर इसको लिखिए सारा पूरा, इसको लिखिए, इसको भी आपको लिखना है सारा हमारा क्वेश्चन ही यहाँ तक आप, यहाँ तक आपको लिखना है, यहाँ तक आपको लिखना है पहला क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ तक आप लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ जो है मेवाड़ और मारवाड़, ये जितना है आप इसको क्या लिखेंगे, निष्कर्ष में क्या लिखेंगे आप, इसको निष्कर्ष में लिखे। और इसी के साथ क्या होगा, हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों देखिए दोस्तों, आपको यहाँ से पहला क्वेश्चन स्टार्ट करना है। यहाँ से क्या होगा, हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट होगा। हमने क्वेश्चन लिख दिया, फिर हम क्या लिखेंगे, ये हेडिंग बना लीजिए, ये हमारी हेडिंग है मुगल राजपूत संबंध। फिर first number, point number one Akbar. तो उसी प्रकार से कहीं क्या आप लिखना स्टार्ट करेंगे, इसको लिखेंगे, ये दूसरा पेज, तीसरा पेज, चौथा पेज, यहाँ तक लिखेंगे। यहाँ तक क्या करना है दोस्तों, यहाँ तक आपको लिखना है। यहाँ तक लिखने के बाद हमारा क्या होगा, पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं थोड़ी सी फोटो और इमेजेस के बारे में बात करते हैं कि आपको फोटो और इमेजेस क्या लगानी है, ठीक है। तो अगर हम फोटो अगर इमेजेस की बात करें तो आप जब गूगल में सर्च करेंगे मुगल राजपूत संबंध, अगर आप गूगल में जाएंगे, अगर आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको क्या, आप सर्च करेंगे, अगर वहाँ पर लिखेंगे मुगल राजपूत संबंध, तो उसमें आप जब इमेज वाले सेक्शन में जाओगे तो आपको मुगल राजपूत संबंध की बहुत सारी इमेजेज मिल जाएंगी। आप कुछ फोटो का, अरे आप कुछ इमेजेस का यूज जरूर कर सकते हो, ठीक है। जैसे अकबर के टाइम पर राजपूत संबंध कैसे हैं, जहांगीर के समय राजपूत संबंध कैसे हैं, औरंगजेब के समय राजपूत संबंध कैसे हैं, हुमायूं के समय और औरंग बाबर के समय राजपूत संबंध कैसे हैं, इन सब की क्या लगानी है, आप फ़ोटो यूज कर सकते हैं और फ़ोटो का यूज आप ज़रूर कीजिएगा। हर Assignment में मोस्टली मैं बताता हूं दोस्तों कि फ़ोटो आपको ज़रूर लगानी है। अगर आप फ़ोटो का यूज करेंगे, अगर आप इमेजेस का यूज करेंगे, तो इतना मैं ज़रूर कह सकता हूं कि आपको Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको ज़रूर मिलेगा। तो आपको फ़ोटो का यूज कीजिए, आप इमेजेस का यूज कीजिए। अगर आप फ़ोटो और इमेजेस का यूज करते हैं तो कहीं ना कहीं क्या होगा, Assignment में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकेंगे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है, सल्तनत कालीन मुगल वास्तुकला के। आप जब हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा ना, तो हमें नए पेज से पहला क्वेश्चन लिखना है, दूसरा क्वेश्चन। यानी जब भी हमारा कोई क्वेश्चन कंप्लीट होता है, मान लीजिए हमने लिख दिया पाँच छः लाइनें हमारी खाली, मान लो हमने पूरा क्वेश्चन पहले लिख दिया, पहला क्वेश्चन लिखने के बाद पाँच छः लाइनें दस बारह लाइनें हमारी खाली हैं, तो वहाँ से दूसरा क्वेश्चन हमें नहीं स्टार्ट करना है, बल्कि हमें नए पेज से हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट करना होता। क्या करना होता दोस्तों, हमें नए पेज से पहले क्वेश्चन को कहीं ना कहीं स्टार्ट करना। यानी जब हम पहला क्वेश्चन लिख लिए, हमारा जो दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, यानी अगला जो क्वेश्चन होगा उसको हमें नए पेज से स्टार्ट करना है। तो नए अगले पेज पर क्या लिखेंगे, नए पेज से स्टार्ट करना है सल्तनत कालीन वास्तुकला के प्रमुख लक्षण। क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा, सल्तनत कालीन। क्वेश्चन क्या रहा है दोस्तों, सल्तनत कालीन मुगल वास्तुकला के प्रमुख लक्षण। तो यहाँ पर क्या चलेंगे, तो हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है, तो पहला था हमारे दूसरे क्वेश्चन में हम देखते हैं, देखो सल्तनत काल का मतलब था कि दिल्ली सल्तनत, यहाँ से हमारा दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो गया दोस्तों। ठीक है, ध्यान दीजिएगा जितने लोग लोग जुड़े हुए हैं, यहाँ से क्या करोगे। और अगर आपको इसी देख करके आप Assignment अगर लिख रहे हैं तो आप वीडियो को रोक करके देख लीजिएगा। ठीक है, अगर आप इसी में से देख करके लिख रहे हो, मोस्टली आपको बुक में मिल जाएगा, ये बुक से भी लिख सकते हो। अगर आप इसमें आ, आप इसी में से लिखते हो इससे भी अच्छा है, इसी में से लिखने का प्रयास कीजिएगा। ठीक है, तो वीडियो को आप रोक करके या वीडियो को थोड़ी सी रोक दीजिए या स्लो कर सकते हो, जैसे स्लो स्लो वीडियो चलती है उस प्रकार से आप कर सकते हो। ठीक है, तो हमारा जो दूसरा क्वेश्चन होगा, हमारा यहाँ से सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट होगा। ठीक है, हमने क्वेश्चन लिख दिया, फिर यहाँ से हम उत्तर लिखेंगे। ठीक है, ये शुरू में इतना जो चीज़ें लिखी, इतना हमारा क्या रहेगी भूमिका, इतनी क्या चीज़ें आप लिखेंगे भूमिका में लिखेंगे। और जितनी सारी चीज़ें होंगी ये हमारे क्या होंगे, ये हमारी जितने क्या होंगे, हमारी हेडिंग होंगे। इन सारी जितनी भी हेडिंग यहाँ तक दी हैं, जितनी भी सारी हेडिंग दी गई हैं, हमें सारी चीज़ों की कहीं कहीं आपको हेडिंग लिखनी है। और लास्ट में जो चीज़ें लिखी हैं, लास्ट में जो चीज़ें लिखी हैं, ये हमारा क्या रहेगा, निष्कर्ष। ठीक है, ये हमारा क्या रहेगा दोस्तों, निष्कर्ष। मैं थोड़ा आपको आराम आराम से दिखाता हूँ। ठीक है, तो मैं थोड़ा आराम आराम से दिखाता हूँ। और यहाँ पर जो फोटो बनी है, है ठीक है, तो यहाँ पर जो फोटो बनी हुई है, इन फोटो का क्या कर सकते हैं आप यूज कर सकते हो। देखो हमारा क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, आ, हमारा क्वेश्चन क्या है, सेकंड जो क्वेश्चन था हमारे यहाँ से स्टार्ट हुआ। तो हमने क्या लिखा, हमने क्या करा कि इस वाले पोर्शन को, इस वाले पोर्शन को हमने लिखा भूमिका में। ठीक है, भूमिका करके लिखा।
फिर हम क्या लिखेंगे, हमने पहली हेडिंग लिखी रचनात्मक, और इसको लिखिए। मैं थोड़ा आराम आराम से स्लाइड चलाता हूँ ताकि आप Assignment को अच्छे से लिख सकें, ठीक है। तो इसको लिखिए। फिर हमारे दूसरे स्लाइड में आप इसे रोक कर लिख लीजिएगा, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर जो दूसरी स्लाइड आ गई, यहाँ पर क्या कीजिए, यहाँ पर जो फोटो बनी है, जो इमेजेज बनी है, इन फोटो और इमेजेज का क्या करेंगे आप, जो आपका जो प्लेन पेज है उस पर कहीं ना कहीं आप फोटो और इमेजेज का यूज कीजिएगा। जो हमारा प्लेन पेज है उस पर आप इन सारी फोटो का और इन सारे जितने भी फोटो बनी है, ये ड्राइंग जो बनी हुई है इसको बनाने का प्रयास कीजिएगा। ये जितने भी यहाँ पर चित्र बने हुए हैं, जितने भी चित्र बने हुए हैं, उन सारे फोटो चित्रों को कहीं कहीं आप बनाने का प्रयास कीजिएगा। इससे बनाने से क्या होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिलेंगे। तीसरे पेज पर आ जाइए। तीसरा जो हमारा पेज है, तीसरे पेज को थोड़ा आप रोक करके देख लीजिएगा ताकि आप Assignment को अच्छे से लिख सकें, आप Assignment को अच्छे से लिख सकें। तीसरे पेज, ठीक है। इसको आप वीडियो को रोक दीजिएगा और फिर आप इसको लिखने का प्रयास कीजिएगा। उसके बाद हमारा क्या आएगा, चौथा पेज आएगा। चौथे पेज में क्या करोगे, यहीं तक लिखना है भाई, ठीक है। इस वाले पोर्शन को नहीं लिखना है, ठीक है, इसको नहीं लिखना है, ये इसको इतना चीज़ों को बोध प्रश्न वाला नहीं लिखना है, इतना नहीं लिखना है, ठीक है, इतना नहीं लिखना है, बाकी सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। तो बाकी क्या करोगे, इस पेज का सारे लिख लिया, ठीक है। अगले पेज पर आ जाते हैं। अगला पेज हमारा रहेगा, इसको देख लीजिए। यहाँ पर क्या आपको लिखना है, यहाँ पर भी इस पेज को लिखना है, यहाँ पर भी आप पूरा लिखेंगे, ठीक है। मैं थोड़ा, अ, वे, अ, इसको आप देख लीजिएगा ध्यान से ताकि आप सेकंड क्वेश्चन को अच्छी तरीके से लिख सकें। देखिए दोस्तों, आपको जो पहला क्वेश्चन लिखना है, जो दूसरा क्वेश्चन लिखना, उसकी आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। उस क्या होगा दोस्तों, उसकी चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी और आप उस वीडियो की मदद से, यानी मैं क्या कह रहा हूँ कि आप उस वीडियो की मदद से, आप उस वीडियो की हेल्प से कहीं ना कहीं आप अपने आंसर को अच्छे से लिख सकते हैं। आप चैनल पे जाओगे तो आपको कहीं ना कहीं मुगल राजपूत संबंध, ठीक है, दूसरा सल्तनत कालीन वास्तुकला के आपको क्या मिलेंगे, वीडियो मिल जाएंगे। चैनल पर जाकर उस वीडियो को जरूर वॉच कीजिएगा, फिर आपको एक जो क्वेश्चन है आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। अगले पेज पर आते हैं, अगला पेज भी लिख लेंगे, ठीक है। तो आप वीडियो को चैनल पर जाकर जरूर देखिए, अगर आप चैनल पर जाएंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी। आप हमारे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिए और कहीं ना कहीं हम हाँ हमारे साथ ज़रूर बने रहिए। तो आप हमारी जितनी भी वीडियो है उन सबको देखने का प्रयास कीजिए। हम हिस्ट्री टॉपिक, हिस्ट्री जो आपका सब्जेक्ट है उस पर हम फर्स्ट ईयर से लेकर के फाइनल ईयर तक बहुत सारे वीडियो लेकर के आए हैं और आने वाले समय में बहुत सारी वीडियो, बहुत सारे चैप्टर की हम फर्स्ट ईयर की भी, सेकंड ईयर की भी, थर्ड ईयर की भी, कई सारे वहाँ पर हम फोटो, अ, क्लासेस लेकर के आने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं आप हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए। और कहीं ना कहीं हमारा उद्देश्य है कि जो बीए है, बीए को पूरा टॉप करना है आप लोगों का। मैंने टारगेट बना रखा कि जितने भी बच्चे हैं उनको सभी के क्या अच्छे से अच्छे मार्क्स आने चाहिए, उनके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर। अगला पेज फिर लिख लीजिएगा, इसमें जो अगला पेज लिखना है इसको लिख लीजिए, ठीक है। तो आप जो दूसरा क्वेश्चन आएगा यहाँ तक रहेगा हमारा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा, यहाँ तक लिख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ जो नीचे लिखा हुआ है आप इसको क्या लिखेंगे, निष्कर्ष में लिख लेंगे दोस्तों।
आप इसको क्या करेंगे, लास्ट वाला निष्कर्ष में लिखें, ये इतना जो है निष्कर्ष रहेगा, ठीक है। तो आपने भूमिका भी मैंने बताया, निष्कर्ष भी कहा, और इसमें जो फोटो बनी है आप उसको चिपका सकते हैं। दूसरा, मुगल कालीन वास्तुकला जो है आप पढ़ेंगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कुतुब मीनार है, उसकी फ़ोटो लगा सकते हैं आप। बहुत सारे फ़ोटो जो बना रखी है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा यानी ढाई दिन का झोपड़ा जिसे बोलते हैं, कुव्वत इस्लाम है, हौज अलाई है, अलाई दरवाज़ा है, तो कहीं कहीं इन सारी फ़ोटो आप लगा सकते हैं। दिल्ली सल्तनत में जितनी भी वास्तुकला, जितने भी भवन बने हैं, इमारतें बनी हैं, जितने भी निर्माण कार्य हुए हैं, आप उनकी क्या कर सकते हैं, आप उनकी फ़ोटो लगा सकते हैं, आप उनकी क्या कर सकते हैं, इमेज लगा सकते हैं। आप उनकी फ़ोटो लगा लीजिए, आप उनकी इमेजेस लगा लीजिए, और कहीं कहीं क्या होगा, हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या होगा, इसी के साथ दोस्तों कंप्लीट हो जाएगा। तो आप इमेज लगाइए, फ़ोटो लगाइए और कहीं कहीं उससे आप अच्छे से अच्छे Assignment को बनाने का प्रयास कीजिए, ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें। क्या होगा, आपको मिल सके। अब देखिए दोस्तों, अब हमारा पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया और 20 नंबर का क्वेश्चन है, और 20 नंबर के क्वेश्चन के लिए आप 7 पेज या 8 पेज, वन साइडर में पेजों की बात कर रहा हूँ, 7 या 8 पेज लिखने का प्रयास कीजिएगा। कितने, 7 या 8 पेज में लिखिए, और कहीं कहीं आप इसमें फोटो और इमेजेस का जरूर यूज कीजिए। अब हमारा लिखेंगे, अब लिखो अगले पेज से लिखो, नए पेज से लिखोगे, सत्रीय कार्य सेकंड, सत्रीय कार्य 2, और हमारा होगा question number third. Question number third क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, क्वेश्चन प्रश्न नंबर 3 लिखोगे, प्रश्न नंबर जो हमारा 3 रहेगा उसको देखिए, प्रश्न नंबर हमारा 3 का है, अफाकियों और दक्कानियों के मध्य, अफाकियों और दक्कनियों कुलीनों के मध्य संघर्ष अंततः बहमनी साम्राज्य के भाग्य का सूर्यास्त कर दिया। टिप्पणी कीजिए, यानी अफाकियों और दक्कनी, यानी जो दक्कन के लोग थे और जो अफाकी जो बाहरी लोग थे, कहीं कहीं वहाँ पर आकर बसते हैं। इसकी मैं पढ़ा भी चुका हूँ, इस क्लास को मैंने आपको बता भी रखा है, वहाँ फिर मैंने विधिवत रूप से कहीं कहीं मैंने इसको बताया था और आपको मैंने पढ़ाया था। तो कहीं कहीं आप हमारी क्लास को ज्वाइन कीजिए, ताकि कहीं कहीं सिर्फ Assignment में ही नहीं दोस्तों, बल्कि Assignment में ही, बल्कि मैं आपको क्लास में पढ़ाता हूं, ताकि आपके एग्जाम में और Assignment में आप दोनों में अच्छे से अच्छे और बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकें। इसलिए हमारा का तीसरा क्वेश्चन जो है, तीसरे क्वेश्चन को लिख लीजिए और उसके आंसर देखते हैं। उसका जो तीसरा क्वेश्चन जो मैंने बोला है, अब हम उसके आंसर की बात करते हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या रहेगा, तीसरे क्वेश्चन की क्या देखेंगे हम, आंसर की बात करेंगे। तो तीसरा क्वेश्चन ये रहा दोस्तों, आ गया हमारा तीसरा क्वेश्चन, यहाँ से रहेगा, ठीक है, यहाँ से हमारा रहेगा, 10 नंबर का है, आप इसको लिखने का प्रयास कीजिए। तीसरा जो क्वेश्चन रहेगा हमारा यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है, तो आप इसको थोड़ा रोक करके देख लीजिएगा। तीसरा जो हमारा क्वेश्चन है इसको लिखिए, ठीक है।
और इसी प्रकार से मैंने सारा बुक में से निकाल रखा है, आपको बुक में भी मिल जाएगा, 95 पेज है, ठीक है, तो उसमें भी मिल जाएगा आपको। आप बुक में से मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं Solved Assignment में कहीं से भी लिखा लिखा हुआ वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, बुक से है और कहीं कहीं सारी चीज़ें हम किताबों से बता रहे हैं, ताकि आप Assignment को अच्छे से अच्छे, ताकि आप Assignment को अच्छे से अच्छे और बेहतर से बेहतर आप Assignment को लिख सकें। तो अच्छे से अच्छे आप Assignment को लिखिए, अच्छे से अच्छे आपको Assignment को बनाना है ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें। तो ठीक है, तो इसको तीसरा क्वेश्चन हमारा आ जाएगा अफाकियों और दक्कनियों के मध्य जो संघर्ष है इसको लिख लीजिएगा। उसके बाद हमारा क्या रहेगा अगला, इसको भी यहाँ तक हमारा रहेगा, ठीक है, यहाँ तक आप क्या करेंगे, यहाँ तक यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। तो इसको भी मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, वो तो आपने वीडियो को थोड़ा रोक करके आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर भी इसको भी लिख लीजिएगा, ठीक है। उसी के साथ क्या होगा, तीसरा क्वेश्चन, अफाकियों और दक्कनियों के जो मध्य संघर्ष है उसको आप कहीं कहीं लिखने का प्रयास कीजिएगा, इसको भी आप लिखिए। इससे क्या होगा, आपका तीसरा क्वेश्चन जो होगा वो पूरी तरीके से क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। हमने पहले क्वेश्चन की चर्चा की, हमने दूसरे क्वेश्चन की चर्चा की, और अफाकियों और दक्कनियों के मध्य जो संघर्ष है, आप जब इसमें अफाकी और दक्कनी के मध्य संघर्ष गूगल में जाओगे तो आपको शायद कोई ना कोई फोटो जरूर मिल जाएगी, आपको कोई ना कोई इमेजेस जरूर मिल जाएगी। आप उन फोटो और इमेजेस का यूज जरूर कीजिए। आप गूगल में जाएंगे तो आपको फोटो और इमेजेस जरूर मिल जाएगी, ठीक है। तो आप गूगल में जाइए, आपको फोटो और इमेजेस जरूर मिलेंगे और उसकी मदद से और उसकी सहायता से आप फोटो को लगाइए, आप इमेजेस को लगाइए, ताकि आपके एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। अगला हमारा जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार आता है तीसरा, उसके बाद नए पेज से हमारा अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर आ गया है, इक्ता की व्याख्या कीजिए। इक्ता की चौथा क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन लिखो, प्रश्न नंबर चार, इक्ता की व्याख्या कीजिए। मोहम्मद तुगलक और फिरोज शाह तुगलक द्वारा इक्ता व्यवस्था में क्या परिवर्तन किए गए, इसको भी आप बनाने का प्रयास। इक्ता व्यवस्था की व्याख्या कीजिए, मोहम्मद तुगलक और फिरोज शाह तुगलक ने इक्ता व्यवस्था में क्या परिवर्तन, ये चौथा क्वेश्चन को भी हम देखने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को लिखिएगा, आप सबसे पहले इस क्वेश्चन को लिख लीजिएगा, नए पेज से लिखेंगे चौथा क्वेश्चन। और चौथा क्वेश्चन का क्या, अब हम, हम लोग किसकी बात करेंगे, आंसर की चर्चा करेंगे। चौथा क्वेश्चन जो होगा उसकी चर्चा, देखो ए आ गया इक्ता से यहीं चौथा जो हमारा क्वेश्चन होगा दोस्तों यहीं से स्टार्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो इतना है ये हमारा क्या रहेगा, भूमिका रहेगी, ठीक है, इसको भूमिका में लिख लीजिएगा, ठीक है। चौथा क्वेश्चन यहाँ से हमारा क्या होगा, स्टार्ट होगा। चौथा क्वेश्चन हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा, इक्ता क्या थे इसको भी लिख लीजिएगा और थोड़ा इसको अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिएगा ताकि अच्छे से अच्छे आपको Assignment में क्या मिल सके, मार्क्स मिल सके। तो अच्छे से इसको लिखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ से हमारा क्या होगा, क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर जो फोर है, इक्ता व्यवस्था और कहीं कहीं उसमें इक्ता व्यवस्था में क्या परिवर्तन किए गए, यानी दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों ने उसमें क्या परिवर्तन किए, इक्ता में क्या चेंज किए, उसके बारे में कहीं के आपको लिखना है। तो इस, इसको लिख ले, फिर आप इस वाले पेज को लिखिएगा, ठीक है। आप इस वाले पेज को लिखिए, इक्ता का संचालन इसी में मिल जाएगा कि जो सुल्तान थे उन्होंने इक्ता में क्या चेंज किए, क्या फेरबदल किए और दिल्ली के सल्तनत के सुल्तानों ने क्या चेंज, तो इसको भी लिख लीजिएगा। तो जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आप इसको वीडियो को रोक करके या इसको आप लिख सकते हैं। तो उसी प्रकार से कहीं कहीं आप पूरे Assignment को लिखने का प्रयास कीजिएगा। इक्ता व्यवस्था वाला जो क्वेश्चन रहेगा, आप इक्ता के आपको फोटो भी मिल जाएंगे। जब आप इक्ता वाले गूगल में इक्ता अगर आप सर्च करोगे तो आप उसकी उसमें फ़ोटो मिल जाएगी। आप फोटो भी लगाने का प्रयास कीजिए ताकि Assignment में आपको अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें। या आपको अगला पेज आइए, अगले पेज पर कहिए इक्ता और शासकों का संसाधन। तो यहाँ पर ये जितने भी हमने तीन पेज पर चर्चा की है, इन तीनों पेजों को क्या करना आपको लिखना है और अच्छे से थोड़ा लिखने का प्रयास कीजिएगा। और लास्ट की जो लाइनें हैं, लास्ट की यहाँ से देखिएगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ जो होगा आपका पूरा निष्कर्ष रहेगा, ठीक है। शुरू में भूमिका थी, लास्ट में क्या रहेगा निष्कर्ष। लास्ट वाले में आप थोड़ा निष्कर्ष जरूर लिखें। इससे क्या होगा, आप भूमिका भी लिख रहे हैं, निष्कर्ष भी लिख रहे हैं, फोटो भी लगा रहे हैं, इमेजेज भी लगा रहे हैं, बल्कि सोल्व से आपने लिखा भी नहीं है। तो इससे क्या होगा, आपके Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, आपको Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, आपको अधिक से अधिक नंबर मिलेंगे। इससे क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला दोस्तों। तो आप हमारा क्या रहेगा, इक्ता वाला इसको भी लिख, यहीं तक रहेगा हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको हमारा यहीं तक क्वेश्चन रहेगा, इसको लिखने का प्रयास कीजिए ताकि आपको Assignment में अधिक से अधिक मार्क्स या आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके। इसी तरह आप कहीं कहीं आपको आंसर लिखना है, इसी प्रकार से कहीं कहीं लिखने का प्रयास कीजिए ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सकें, ठीक है। तो अब हमारा तीसरा चौथा क्वेश्चन होगा। अब हम चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन पे, ठीक है। तो हमारा पांचवा क्वेश्चन क्या है, देखिए हमारा जो पांचवा क्वेश्चन क्या है, देखिएगा मुगल, ठीक है। देखो मुगल कालीन भारत में कृषि संबंध, मुगल कालीन भारत में कृषि संबंधों का संक्षिप्त ब्यौरा प्रस्तुत किया। यानी मुगल, मुगलों, मुगल सल्तनत में कृषि संबंध के बारे में हमें यहाँ पर क्या करना है, बताना है, ठीक है। तो उसी प्रकार से क्या करना है, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको क्या करना है, लिखना पड़ेगा। पांचवा क्वेश्चन जो है उसके बारे में कहीं कहीं हमें क्या करनी है, चर्चा करनी है। तो पांचवा क्वेश्चन नए पेज से क्या लिखेंगे दोस्तों, आप पांचवा क्वेश्चन लिख लिए, आप लिखा है प्रश्न नंबर पाँच लिखो, मुगल कालीन भारत में कृषि संबंधों का संक्षिप्त ब्यौरा प्रस्तुत कीजिए। इसको भी आप लिखिए अच्छे से, ठीक है। आप इसको लिखिए, पांचवा क्वेश्चन लिख लीजिए, ठीक है। आप पांचवा क्वेश्चन जब लिखेंगे तो आप क्या करेंगे, उसके आंसर में जाइए। पांचवा क्वेश्चन का आंसर कहाँ है, हम उस पर चलते हैं, आंसर जो रहेगा, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन का आंसर यहाँ से रहेगा दोस्तों, ठीक है। पांचवा जो आपका क्वेश्चन है उसका क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ से लिखना है, ठीक है। तो शुरू में जो रहेगा, शुरू में ये जितना है, ठीक है, ये इसको आप भूमिका में डालेंगे, ये यहीं से आपका क्वेश्चन है, ठीक है।
यही क्वेश्चन है दोस्तों हमारा जो लिखना है, यहीं से हम सारा लिखना है। तो यहाँ से क्या करना है, आपको लिखना है कि मुगल पाँचों क्वेश्चन नंबर पाँच का जो आंसर है यही आपको आंसर लिखना पड़ेगा। तो आंसर अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिए ताकि Assignment में अधिक से अधिक मार्क्स ले सको। Assignment में अगर अधिक से अधिक मार्क्स लेना है, अगर Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेना, तो इसी प्रकार से कहीं ना कहीं Assignment को बनाना है ताकि Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सकें। अगर Assignment में ज़्यादा नंबर चाहिए तो इसी प्रकार से Assignment बना करके आना है। इस प्रकार से Assignment बनाओगे तो नंबर आपके बहुत ज़्यादा आएंगे और कहीं ना कहीं कह सकते हो कि आपके जितने फर्स्ट ईयर में आए थे उससे ज़्यादा आपको nd Year में आएंगे। यहाँ से लिखिए, ठीक है, यहाँ पर पहला पेज लिखिए, ठीक है। तो मुगल कृषि संबंध, तो थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा एक काम कीजिएगा, आप थोड़ा डीप में मत लिखिएगा, थोड़ा शॉर्ट करके लिखिएगा, ठीक है, शॉर्ट शॉर्ट करके लिखिएगा, ठीक है। तो इसमें जो करेगा, पहला पेज तो आपने देख लिया, दूसरा पेज देखिए, ठीक है। दूसरा जमींदारों के अधिकार, आप थोड़ा थोड़ा करके लिखिएगा, बहुत ज़्यादा डीप में मत लिखिएगा, चार या पाँच पेज से ज़्यादा मत लिखना, चार या पाँच पेज में जितना आता है उतना ही लिखने का प्रयास कीजिएगा। जितनी हेडिंग है कहीं ना कहीं सबको साथ में लेने का प्रयास कीजिएगा। और कहीं ना कह सकता हूँ मुगल राजपूत जो संबंध है इसकी शायद आपको वीडियो मिल सकती है, ठीक है। इसकी क्या होगी, अगर आपको चैनल पर एक बार देखिएगा, अगर वीडियो बनी होगी तो आप उस वीडियो की ज़रूर हेल्प लीजिएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगी। और कहीं ना कहीं अगर आप क्लासेस में आते होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा, ये मैंने आपको पढ़ा भी रखा, ठीक है। तो उसी प्रकार से अगला पेज रहेगा, आप अगला पेज भी लिखिए। तो इस प्रकार से यहाँ तक जितने हैं तो उसी प्रकार से कहीं ना कहीं आप लिखने का प्रयास कीजिए। इस पेज को भी लिखिए, आपको तुरंत आपको वीडियो को रोक दिया करो, ठीक है, जहाँ से आपको लिखना, फिर वीडियो को चला लो, उसके आगे से आप कहीं कहीं आप वीडियो को देखिए, आप वीडियो को रोक रोक करके अच्छे से आप Assignment को लिख सकते हैं। फिर अगला पेज आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो यह इसको भी लिखना और कहीं कहीं आप सारी इसको पेज को भी लिख लीजिएगा, आप वीडियो को रोक दिया करो और तब आप लिखिए, ठीक है, इसको देखिए, ठीक है। तो कहीं कहीं आप फिर हमारा अगला पेज रहेगा ग्रामीण समुदाय, यहाँ तक क्या लिखोगे आप पूरा लिखने का प्रयास कीजिए। हमारा पांचवा जो क्वेश्चन रहेगा दोस्तों यहाँ तक रहेगा, ठीक है। हमारा पांचवा क्वेश्चन यहाँ तक आपका समाप्त हो जाएगा, यहीं तक हमारा पांचवा क्वेश्चन। और पांचों क्वेश्चन को अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिएगा और अच्छे से बनाए। इसमें जितना लिखा उतना मत लिखना, आप थोड़ी थोड़ी हेडिंग को, सारी हेडिंग को लेना है और कहीं कहीं ज़्यादा मत लिखिएगा, पाँच छः लाइनें या आठ दस लाइनें ही लिखना इसमें से, ठीक है। पाँच छः लाइनें या आठ दस लाइनें ही लिखने का प्रयास कीजिएगा और कहीं कहीं अच्छे से। और इसी के साथ क्या होगा दोस्तों, हमारा पांचवा क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। और कहीं कहीं हमने जिसमें लिखा कि मुगलकालीन कृषि संबंधों, हमने पांचवा क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिया। और इसी प्रकार से क्या करना है, हमें सभी क्वेश्चन का आंसर देना है। इसी प्रकार क्या करना है दोस्तों, हमें सभी प्रकार जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों को आंसर लिखना है ताकि Assignment में हम सभी के ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आ सकें, ठीक है। तो उसी प्रकार से बनाया गया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर, हमारा जो अगला क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, हमारा पांच क्वेश्चन तो कंप्लीट होगा दोस्तों, पांच क्वेश्चन तो हमने लिख दिया, ठीक है। अब देखो पांच क्वेश्चन जो हमने लिख दिया, अब आता है सत्रीय कार्य थ्री, यानी सत्रीय कार्य दो हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हमारा होगा, अब नए पेज से लिखे सत्रीय कार्य थ्री, ठीक है। लिखो सत्रीय कार्य थ्री, और इसमें हमारा छठा क्वेश्चन क्या रहेगा, उसमें लिखो क्वेश्चन प्रश्न नंबर छः, और उसमें लिखो मालवा और जौनपुर के क्षेत्रीय राज। इसमें क्या लिखोगे, क्वेश्चन नंबर छः लिख लीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या लिखोगे, मालवा और जौनपुर के क्षेत्रीय राज। क्वेश्चन को हर बार क्वेश्चन को यहीं से लिखना है और आंसर वहां से लिखना है, ठीक है। आपको छः दो पॉइंट थ्री तीन पॉइंट फोर उसको नहीं लिखना, बल्कि हेडिंग ही लिखनी है, ठीक है। हेडिंग को अच्छे से लिखिएगा और भूमिका और निष्कर्ष को अच्छे से बनाने का प्रयास कीजिए, ताकि Assignment में अच्छे से अच्छे से मार्क्स आ सकें और Assignment में आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सके, ठीक है। तो उसी प्रकार से कहीं के आप लिखने का प्रयास कीजिए ताकि आपको Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। उसी प्रकार से आप Assignment का लिखने का। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर जो हमारा छः क्वेश्चन तो नंबर तो आपने क्वेश्चन तो आपने लिख लिया होगा अभी तक, ठीक है। मालवा और जौनपुर के क्षेत्रीय राज। तो हम क्वेश्चन नंबर अपने छः में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में हमने क्या लिखा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छः हमारा आ रहा है, तो क्वेश्चन नंबर छः देखिए, ठीक है। यहाँ से हम चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से क्या करोगे, यहाँ से इसको आप मत लिखिए, ठीक है, इसको आप मत लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ मालवा, आप पहली हेडिंग बनाई मालवा, ठीक है। आप यहाँ से लिखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा प्रश्न नंबर छः यहाँ से स्टार्ट होगा, प्रश्न नंबर छः हमारा यहीं से स्टार्ट होगा। तो आप क्या लिखेंगे, पहला आप लिखिए मालवा लिख लीजिए, ठीक है। और मालवा का जितना आंसर दे रखा हमने उसी प्रकार से कहीं के आप लिखने का प्रयास कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से अच्छे लिखें। यहाँ से आपका क्या होगा, मालवा। मालवा के बाद हम जौनपुर भी लिखेंगे, मालवा और जौनपुर लिखना, और छः नंबर का है, मिनिमम थ्री पेज, तीन पेज लिखना, तीन से ज़्यादा मत लिखना, ठीक है। और कहीं के आप फोटो भी लगाने का प्रयास कीजिए, सभी में आप फोटो इमेजेस लगाने का प्रयास कीजिए ताकि आसान, आप गूगल की मदद से जा करके आप फोटो सर्च करके बना सकते हो या आप उसको प्रिंट आउट निकलवा करके आप उसको निकलवा सकते हो, ठीक है। तो मालवा के बाद क्या लिखोगे, या इसको भी लिख लिए, ठीक है। मालवा का थोड़ा सा फोटो दे रखा है, यहाँ पर थोड़ा लिखने का अच्छे से प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो आ, मालवा और थोड़ा सा इसमें मालवा का जो जिक्र कर रखा है, मालवा कैसे था, तो मध्य प्रदेश का जो रीजन है उसी को आज मालवा बोला जाता है। मध्य प्रदेश का रीजन है, थोड़ा यूपी का भी रीजन आता था, थोड़ा ये सारा रीजन जो लगता था इसको मालवा क्षेत्र बोला जाता, ठीक है। तो मालवा थोड़ा कर्नाटक का वो सारा रीजन हमारा था, ठीक है। तो इसके बाद क्या चलोगे, उसके बाद क्या इस पेज को लिखे, ठीक है। उसके बाद क्या लिखोगे, इस पेज को लिखे, यहाँ तक आपका मालवा रहेगा। उसके बाद क्या लिखोगे, जौनपुर, ठीक है। अगली हेडिंग क्या लिखेंगे हम, ये जो लिखा रहता है थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट टू, इसको नहीं लिखना है, ठीक है, इसको मत लिखिएगा। जौनपुर, हमारी हेडिंग क्या रहेगी, जौनपुर। और जौनपुर में जितना लिखा हो उसको लिखने का प्रयास कीजिए। इसको आप बीच में रोक सकते हो, ठीक है, आप इसको बीच में रोक लीजिए ताकि Assignment को आपको लिखने में आसानी रहे। अगर आपको नहीं तो आप वीडियो अगर बीच में रोक भी सकते हो या आप इसके स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद लिख सकते हो, ठीक है। और वीडियो को रोक करके देखिए, ठीक है, वीडियो को रोक करके देखिए, उससे क्या होगा, आपको ज़्यादा मिलेगा। आप वीडियो को रोक करके देखिए, ठीक है। यहाँ तक पूरा लिखेगा, ये थोड़ा सा यहाँ भी दे रखा है तो यहाँ पर लिखेगा, यहाँ तक क्या होगा, हमारा क्वेश्चन नंबर छः रहेगा, ठीक है।
यहाँ तक हमारा क्या रहेगा, क्वेश्चन नंबर छः चलेगा। यहाँ तक हमारा क्या रहेगा, क्वेश्चन नंबर छः रहेगा, यहीं तक हमारा क्वेश्चन नंबर छः है। और इसी के साथ क्या होगा, हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। अब हम चलते हैं, अब अगला हमारा जो क्वेश्चन है, न्यू क्वेश्चन जो हमारा रहेगा वहाँ पर आते हैं, ठीक है। तो हमारा जो न्यू क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन आ रहा है उसको देखिए, अगला हमारा क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन लिख लीजिए। पहले आइए क्वेश्चन नंबर सेवन पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवन, अगला जो क्वेश्चन है खिलाफत और दिल्ली सल्तनत। अगला जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, खिलाफत और दिल्ली सल्तनत, तो इसके बारे में लिखना है और इसके बारे में मैंने आपको गूगल में से सर्च करके बता रखा है। खिलाफत का मतलब होता था, ये समझ लिए, उस टाइम जो खिलाफत यानी दिल्ली खलीफा और कहीं कहीं ये खिलाफत उसी के अकॉर्डिंग था, यानी जो खलीफा होते थे वही कहीं के सुल्तान की उपाधि देते थे। तो सुल्तान, खलीफा और ये दिल्ली सल्तनत में क्या संबंध था उसके बारे में कहीं कहीं बताना है। तो उसके बारे में कहीं कहीं मैंने आपको आंसर भी दे रखा है, वही से उसी आंसर को लिखने का प्रयास कीजिए। अगर आप उस आंसर को लिखेंगे तो इतना मैं जरूर कर सकता हूँ कि अधिक से अधिक मार्क्स आपको जरूर मिलेगा। तो उसी आंसर को लिख, यहाँ से आपको रहेगा, ठीक है, इसको लिखिए, ठीक है। यहाँ से क्या करोगे, यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवन है यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। इसको लिखिए, ठीक है, इसको लिखिए, फिर इसके बाद इसको लिखने का प्रयास कीजिए पेज नंबर दो पे, ठीक है। इसको भी लिखने का प्रयास कीजिए, ठीक है, इसको भी लिखिए पेज नंबर दो। ये क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन को अच्छे से लिखिए ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ से लिखिए, तो दिल्ली सल्तनत, तो कहीं कहीं इस प्रकार से लिखे, तो इस प्रकार से लिखोगे तो आपको अधिक से अधिक मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्या लिखना है, क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ तक हमारा रहेगा, ठीक है। जैसे खलीफा, तो ये मेन रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हो, इन चीज़ों को कहीं कहीं आप लिखिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको स्टार्ट करना है, यहाँ से आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से स्टार्ट करोगे, इसको लिखोगे, इसको लिखोगे, फिर इसको लिखोगे, तो यहाँ तक पूरा चलेगा, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ तक, ये नीचे जो मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, ये तीन चार लाइनें खींच दी, यहाँ तक आप लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ तक क्या कर सकते हो, यहाँ तक, यहाँ तक हमारा रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन रहेगा, ठीक है। मैं थोड़ा और दिखा देता हूँ क्योंकि वो थोड़ा सा कट हो रहा है, तो अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ ये पहला पेज, दूसरा पेज, ये तीसरा पेज, ठीक है। इसको अच्छे से क्वेश्चन नंबर सेवन रहेगा और इसको अच्छे से बनाने का प्रयास कीजिए। आप खलीफा और दिल्ली सल्तनत की, अगर आप खलीफा की फ़ोटो सर्च करोगे तो आपको थोड़ा बहुत मिल जाएगा खलीफा के बारे में। दिल्ली सल्तनत ऐसे एक तरफ लिख दो खलीफा, एक तरफ लिख दो दिल्ली सल्तनत, तो आप वैसे भी लिख करके भी बना सकते हो। थोड़ा बहुत आप ड्राइंग भी कर दीजिएगा, उसी प्रकार से कहीं कहीं आप थोड़ी-थोड़ी ड्राइंग बनाने का प्रयास कीजिए ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें, आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सकें। हमारा सातवां क्वेश्चन था दोस्तों। अब हम चलते हैं आठवें क्वेश्चन पे, ठीक है। अब हम चलते हैं, हमारा क्या है दोस्तों, आठवां क्वेश्चन। आठवां जो क्वेश्चन है, हुंडी क्या है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन लिख ले, क्वेश्चन नंबर एट लिखिए, हुंडी।
हुंडी, हुंडी क्या होती है, तो हुंडी पर चलते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या है, आपको हुंडी के बारे में हम देखते हैं कि हुंडी क्या होती है, ठीक है। तो आठवां क्वेश्चन चलते हैं कि आठवां क्वेश्चन के बारे में क्या है। तो आठवां क्वेश्चन चलते हैं कि आठवां क्वेश्चन में हमने क्या लिख रखा है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन में आपको क्या मिलता है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन जो रहेगा दोस्तों, ये हमारा आठवां क्वेश्चन है, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको लिए बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपको मिलेगा आठवां क्वेश्चन, ठीक है। ये हमारा आठवां क्वेश्चन है। देखो यहाँ से आप लिखिए, ठीक है, हुंडी के बारे में, ठीक है, यहाँ इतना लिखिए, ठीक है। तो आठवां क्वेश्चन हमारा रह रहेगा, ठीक है। आठवां क्वेश्चन क्या, प्रश्न नंबर तो आठ आपने लिख लिया, तो हुंडी के बारे में आपको यही जिक्र करना। देखो हुंडी क्या होता था, जो व्यापारी थे, ठीक है, वो कहीं कहीं जैसे आज हम देखते हैं कि आप देखते होगे ना, जैसे आज हम चेक का यूज करते हैं, उसी प्रकार से चेक होता था एक प्रकार से व्यापारियों का, उसी को हुंडी बोला जाता है, ठीक है। अगर आपने क्लास ज्वाइन किया होगा तो वहाँ पर मैंने आपको पढ़ा रखा है कि हुंडी के बारे में, हुंडी क्या था, हुंडी क्या नहीं थी, उसके बारे में मैंने आपको बता भी रखा है, ऐसा नहीं कि मैंने आपको बता नहीं। इसको लिखने का प्रयास कीजिएगा, इसको अच्छे से लिखिए, फिर आपको थोड़ा सा यहाँ का लिखना है, ठीक है, थोड़ा इसको भी लिखिए, इस वाले पोर्शन को भी लिख लीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए इससे आपको आठवां क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको क्वेश्चन लिखना है जैसे मैं बता रहा हूँ, इसी प्रकार से अगर आप लिखोगे दोस्तों तो आप मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपको Assignment में अच्छे से अच्छे मार्क्स मिलेंगे, आपको Assignment में अच्छे से अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर, आपको 80, 85, 90 प्लस, 95 भी नंबर मिल सकते हैं ना, 80 से नीचे नहीं मिलेगा, लेकिन आपको शर्त रहेगी अच्छे से Assignment बनाइएगा। जैसे मैं बता रहा हूँ, फोटो का यूज कीजिए, पिक्चर का यूज कीजिए, निष्कर्ष लिखिए, भूमिका लिखिए, ब्लैक और ब्लू पेन से लिखिए, रेड पेन नहीं लिखना, हाईलाइटर यूज कर सकते हो हेडिंग के लिए। अगर आप इस प्रकार से लिखेंगे तो आपको Assignment में अधिक से अधिक मार्क्स मिलेगा। आठवां क्वेश्चन, अब हम अपने चलते हैं ना क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन, नाइन जो क्वेश्चन हमारा क्या, देखो नाइन क्वेश्चन क्या, भा-, भारत में पुर्तगाली व्यापार का वित्तीय प्रबंधन किस प्रकार किया जाता था। भारत में क्वेश्चन नंबर आठ लिख लिया, ठीक है, आपने लिखा क्वेश्चन नंबर एट, क्या लिखोगे, भारत में पुर्तगाली व्यापार का वित्तीय प्रबंधन किस प्रकार से किया जाता था। तो इसको आप लिखिए, ठीक है, आप इसको पूरा लिखिए, ठीक है, तो इसको लिख लेंगे। तो उसके बाद क्या है, हम इसको चलेंगे इसको क्वेश्चन पे, ठीक है, तो इसको क्वेश्चन पे आ जाइए, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन पर हम देखते हैं कि भारत में पुर्तगाली व्यापार, तो यहाँ से आपको लिखना है, ठीक है, भारत में जो पुर्तगाली व्यापार यहाँ से लिखोगे, ठीक है, तो पुर्तगाली जो लिख रखा है यहीं से स्टार्ट करोगे, यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा, यहाँ से, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से करो, ठीक है। आठवां जो आपका जो नौवां क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली व्यापार, तो इसको लिख लीजिए, ठीक है, इसको लिख लीजिए, यहाँ तक लिखो, ये पूरा पेज पहले एक मिनट पहले इसको कंप्लीट करो, इतना लिखोगे, ठीक है, इतना लिख लीजिए, ठीक है, इसको अच्छे से लिखो, फिर उसके बाद जितना है उतना मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर क्योंकि इमेज फोटो कर रखी है तो अच्छे से लिखेगा, ठीक है, इसको भी लिखिएगा, ठीक है, और इसको भी यहाँ तक लिखेगा, ठीक है। इस पहले पेज को लिखिए, इस पहले पेज को आप अच्छे से लिख लीजिए, ठीक है। भारत में पुर्तगाली व्यापार के बारे में अच्छे से लिखना है, ये कहीं का गूगल में से निकाल रखा है। देखो हमारा उद्देश्य है कि आपको हर क्वेश्चन का आंसर देना और एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स लेकर के आना है। एग्जाम में क्या है, अधिक से अधिक मार्क्स लेना है, अधिक से अधिक नंबर लाना है, ताकि कहीं ना कहीं एक अच्छा रिजल्ट मिल सक-, मिल सके और कहीं ना कहीं आप लोग यूनिवर्सिटी में आपके, मैं कह सकता हूँ eighty percent, nine, ए, सेवेंटी, एट्टी परसेंट या नाइन्टी परसेंट अगर जिसकी जैसी एबिलिटी है वैसी प्रकार से आप अच्छे से अच्छे नंबर IGNOU यूनिवर्सिटी में गेन कर सकते हो। तो आपका जो नवा नाइन क्वेश्चन है, फिर इसको लिख लीजिएगा, फिर इसको लिख लीजिएगा, ठीक है, अगला पेज पर इसको लिख लीजिए, अच्छे से लिखिए, बेहतर लिखिए और कहीं कहीं रिपीट मत करना क्योंकि मैंने फ़ोटो खींचने में कई बार वैसे कर दिया तो थोड़ा ढंग से कर लेना, ठीक है। उसके बाद इसको लिख लीजिए, तो यहाँ तक क्या होगा आपका नाइन नाइन क्वेश्चन क्या होगा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। भारत में पुर्तगाली व्यापार का वित्तीय प्रबंधन किस प्रकार किया जाता था, आप यहाँ तक लिख सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिएगा, अच्छे से बनाइए, यहाँ से शुरुआत करनी है, ठीक है, यहाँ से शुरुआत हो रही है दोस्तों और यहाँ से होगी, ये रहा, ठीक है, ये रहा, आप इसको रोक देना, उसके बाद लिख लेना, ये रहा, यहाँ तक क्या रहेगा हमारा, यहाँ तक, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक क्या रहेगा हमारा <coughs> नाइन क्वेश्चन क्या रहेगा कंप्लीट होगा, सॉरी, ठीक है। तो, अ, नाइन क्वेश्चन क्या रहेगा हमारा कंप्लीट होगा। अब हमारा चलेगा क्वेश्चन नंबर टेन पर चलते हैं। अब हमारा आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। इसमें भी पुर्तगाली व्यापार, अगर आप फोटो क्लिक करोगे तो आपको कहीं ना कहीं फोटो मिल जाएगी, आपको कहीं ना कहीं इमेजेज मिल जाएगी, तो वहाँ से आप फोटो का यूज कीजिए, इमेजेज का यूज कीजिए, तो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे दस पर। हमने कितना क्वेश्चन नंबर नौ कर लिया। अब हमारा जो क्वेश्चन नंबर दस है, देखो अकबर के अधीन चित्रकला के मुगल स्कूल का विकास, अकबर के अधीन चित्रकला में मुगल स्कूल का विकास, यानी कहीं ना कहीं अकबर के अधीन जो चित्रकारी थी दोस्तों, अकबर के शासनकाल में जो चित्रकला हो रही थी वो कैसी हो रही थी, उसका डेवलपमेंट कैसे हो रहा था, उसका विकास कैसे हो रहा था, इसके बारे में कहीं ना कहीं आपको बताना है, ठीक है। तो इसके बारे में बताना है, तो कहीं ना कहीं हम इसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इसकी क्वेश्चन नंबर हम दस पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो हमारा दस लिखना है, क्वेश्चन यहाँ से पहले क्वेश्चन लिख लीजिए, ठीक है, जितने भी दोस्त हमारे सभी लिख लीजिए, क्वेश्चन दस, क्वेश्चन नंबर दस लिखिए, ठीक है। इसमें भी, इसमें देखो सभी में हमें फ़ोटो का यूज करना है और सभी में अगर आपको ड्राइंग बनानी आती है तो आप बना सकते हैं, अगर आपको ड्राइंग नहीं आती है तो आप क्या कीजिए, प्रिंट आउट निकलवा करके आप गूगल में जाएंगे, वहाँ पर सर्च कीजिए, इमेजेज आपको मिल जाएंगी, फोटो आपको मिल जाएंगी, आप वहाँ पर चिपकाने। अगर आपको ड्राइंग बनानी आती है तो आप ड्राइंग बनाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब हम क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन आपने लिख लिया, अब चलते हैं हम अपने आखिरी क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर जो हमारा होगा क्वेश्चन नंबर जो हमारा दस होगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो हमारा दस है यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है दोस्तों। अकबर के शासनकाल में मुगल शैली का विकास, यहाँ से, यहाँ, यहाँ से करोगे, ठीक है। अकबर के चित्रकला पे जो विचार है ना, इसको भूमिका में डालो, ठीक है भाई। जितने भी लोग हैं, अकबर के चित्रकला के विचार, इसको लिखो भूमिका में। ये अबुल फजल मत लिखना नीचे वाला, ठीक है, अबुल फजल यानी अकबरी, इसको मत लिखना, ठीक है, ये इसको मत लिखिएगा, ठीक है। तो इसको भूमिका में लिखिए, ठीक है। मुगल कालीन में, आ, मुगल कालीन में अकबर के चित्रकला का जो स्कूल का विकास है तो उसकी भूमिका में ही लिखिए, ठीक है। भूमिका में एक जो खाने में लिखा है, ये स्रोत अबुल फजल आईने अकबरी, इसको मत लिखना, ठीक है। तो इतना लिख लिया। फिर लिखो राजकीय चित्रकला स्थापन, इसको भी लिखे, ठीक है। तो उसी प्रकार से आप अच्छे से अच्छे लिखने का प्रयास कीजिएगा। आप इसको थोड़ा सा रोक लीजिएगा, ठीक है। तो रोक रोक कर आप अच्छे से लिख लेगा, फिर आप अगले लिखेगा, आप अगले पेज लिखेगा। जैसे शैली और तकनीकी है, यहाँ से जैसे यहाँ पर शैली और तकनीकी है, तो इसको कहीं ना कहीं अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिएगा और कहीं ना कहीं आप इसको रोक करके या आप अच्छे से अच्छे से अच्छे बेहतर से बेहतर लिखने का प्रयास कीजिएगा। और कहीं ना कहीं आपको ये बुक में भी मिल जाएंगी चीज़ें आपको बुक में, बट यहाँ से मैं जो बता रहा हूँ आप यहाँ से फिर बुक में भी देख सकते हैं। उसी प्रकार से कहीं ना कहीं आप लिखने का प्रयास कीजिएगा ताकि आपको एग्जाम में अधिक से अधिक मार्क्स आपको नंबर मिल सके। उसके बाद क्या रहेगा, ये लास्ट वाला जो पेज रहेगा इसको थोड़ा सा बनाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। यहाँ तक हमारा रहेगा और इसी के साथ क्या होगा, इसको भी थोड़ा सा आप ड्राइंग में आप टेबल के रूप में इसको बनाइएगा, ठीक है। आप क्या करेंगे दोस्तों, आप इसको टेबल के रूप में जहाँ आपको फोटो लगानी है, जहाँ आपको इमेजेज लगानी है, उस वाले सेक्शन में इस टेबल को बना लीजिए। उस वाले सेक्शन में या उस वाले पोर्शन में क्या करोगे, आप इस टेबल को बना लीजिए। आप इस टेबल को बनाइए और मैं इतना कह सकता हूँ, और कहीं ना कहीं पेशेंस रखिएगा। और Assignment बनाने में दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनसे मैंने बात कर रखी है, जिनके 90 नंबर, 95, 97, 98 नंबर तक आए हैं। उन बच्चों ने बताया है कि कहीं ना कहीं वो जब Assignment लिखते थे तो बहुत जल्दबाजी नहीं करते थे, आराम से लिखते थे, पेशेंस से लिखते थे, बहुत टाइम लेकर के लिखते थे। अगर आपको Assignment लिखने में एक हफ्ते, 10 दिन, 12 दिन या 15 दिन भी लिख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप Assignment को आराम से लिखिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। Assignment को अच्छे से अच्छे से बनाइए ताकि आपको कहीं ना कहीं अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सकें। हमारा उद्देश्य यही है बताने का, कहीं ना कहीं आप Assignment में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकें। तो कहीं ना कहीं अच्छे से अच्छे Assignment बनाइए ताकि आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सकें। तो कहीं ना कहीं और मैं आप सबको यही बोलूँगा कि आप सबको बहुत सारी शुभकामनाएं, आप Assignment बेहतर से बेहतर बनाइए और इसी तरह हम बहुत सारी वीडियो लेकर के आते रहेंगे। और कहीं कहीं इस वीडियो को देखने के लिए, इस वीडियो को आपने देखा तो कहीं कहीं आपका thank you ज़रूर बनता है। और कहीं कहीं आपको वीडियो कैसी लगी है और मेरा प्रयास कैसा है, मेरा प्रयास कैसा है, मेरे चैनल का प्रयास कैसा है और मेरी जो मेरी टीचिंग का जो एक्सपीरियंस है वो जितना मैं सारी चीज़ें हैं उसको ज़रूर बताइएगा। और कहीं कहीं जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कैसा लग रहा है आप सबको, इन सब चीज़ों को आप ज़रूर बताइएगा ताकि बताइए। और कहीं कहीं आप इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए। और इस वीडियो से आपको कितनी हेल्प मिल रही, कितनी मदद मिल रही मदद आपको कितनी हुई है उसको भी ज़रूर बताइएगा। और वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे से Assignment बनाएगा और जो Assignment में इसी तरह के Assignment बनाएंगे और Assignment में जो आपके मार्क्स मिल जाएंगे तो मुझे ज़रूर बताना कितने मार्क्स मिले हैं, ताकि हम अगर कम मिले होंगे या ज़्यादा मिले होंगे तो हम उसको देखेंगे कैसे मिले हैं कैसे नहीं मिले हैं, और और भी अच्छे Assignment बनाने का प्रयास करेंगे। और आप जो Assignment बनाएंगे आप उस Assignment को लिख करके आप मेरे पास ज़रूर भेजेगा, ताकि मैं भी देखूं कि आप Assignment कैसे लिख रहे हैं। अगर कहीं भी Assignment लिखने में कोई भी समस्या आती, कोई, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप मेरे चैनल पे जाओगे तो आपको मेरी मेल आईडी मिल जाएगी, वहाँ पर आप मुझे मेल भी कर सकते हो और मैं कहीं कहीं मैं आपको मेल पर रिप्लाई दूंगा, या आप मुझे फ़ोन भी कर सकते हो, या आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हो। तो मैं कहीं कहीं आपको ज़रूर बताऊंगा। और कहीं कहीं इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Assignment बेहतर बनाना, नंबर अच्छे लाने हैं, चाहे दिन लग जाए बारह, ठीक है, अच्छे से अच्छा नंबर लाइए, चाहे थोड़े ज़्यादा दिन लग जाए Assignment को लिखने में, बेहतर Assignment लिखना, अच्छे से अच्छे नंबर लाना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।